Hello everyone, welcome to Engineers Education Point. इस वीडियो में filter and transmission line के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, a network having a battery source in one of its arm is term है। कह रहा ऐसा Network जिसमें क्या होता है, बैटरी सोर्स होता है, ठीक है, तो वो क्या होगा, एक्टिव Network हो गया। दो तीन जो है बेसिक क्वेश्चन है, उसके बाद जो है filter और transmission line का क्वेश्चन है इसमें। सेकेंड क्वेश्चन है, if a circuit does not contain any source of energy और E M F it is called. कह रहा ऐसा सर्किट जिसमें क्या है, E M F not contain any source of energy, कोई भी एनर्जी या ई एम एफ नहीं होगा, तो ऐसे सर्किट को क्या बोलेंगे, पैसिव Network बोलेंगे, ठीक है, पैसिव Network. एक्टिव में क्या होगा, ऐसा Network जिसमें क्या होगा, बैटरी सोर्स होगा, उसको एक्टिव बोलेंगे। ऐसा Network जिसमें क्या होगा, कोई भी ई एम एफ या कोई भी सोर्स ऑफ एनर्जी नहीं रहेगा, तो उसको हम लोग पैसिव Network बोलेंगे। तीसरा क्वेश्चन है, a terminal where three और more branches meet is known as. ऐसा टर्मिनल जहां तीन या तीन से अधिक जो है ब्रांच मिलता है, उस पॉइंट को क्या बोलते हैं, उसको नोड बोलते हैं, नोड। अगला है, a network in which all elements are not physically separable is called. कह रहा ऐसा Network जिसमें क्या है, प्रत्येक all the elements are not physically separable, जिसको फिजिकली जो है अलग-अलग सभी एलिमेंट को नहीं कर सकते हैं, तो उसको हम लोग क्या कर कहेंगे, डिस्ट्रीब्यूटेड एलिमेंट। और जिसको फिजिकली सेपरेट कर सकते हैं उसको क्या बोलते हैं, लम्प्ड एलिमेंट, लम्प्ड एलिमेंट, ठीक है, या लम्प्ड Network. जिसको फिजिकली सेपरेट करेंगे उसको लम्प्ड, और जिसको फिजिकली सेपरेट नहीं कर सकते हैं उसको डिस्ट्रीब्यूटेड Network बोलेंगे, ठीक है। Transmission line जो है डिस्ट्रीब्यूटेड Network के एग्जाम्पल में आता है। पांचवा क्वेश्चन है, dash filter reject all frequency within a specified band and passes all those outside this band. कह रहा कौन सा filter जो है, filter reject all frequency within a specific band, एक खास बैंड में जो है क्या करता है, ये रिजेक्ट करता है, बाकी पास करना चाहता है। ये बैंड स्टॉप filter हो गया, बैंड स्टॉप filter, ठीक है, खास बैंड को रोकेगा, बाकी सबको पास होने देगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, filter significantly attenuates all frequency below FC. क्या होता है, एफसी से जो बिलो है, attenuates all frequency below FC and passes all frequency above FC, ये जीरो हो गया, तो ये क्या होता है, इसको रोकता है, ठीक है, जीरो से एफसी तक, उससे ऊपर को पास करना, तो ये पास बैंड हो गया, ये स्टॉप बैंड हो गया, तो ये किसका होता है, हाई पास filter का होता है, high pass filter. Question number seven है, a the bandwidth in a Dash filter equal to critical frequency किसमें होता है? लो पास फिल्टर में जो होता है, देखिए low pass filter, low pass filter में क्या होगा, ये पास करेगा जीरो से एफ सी तक और ये हो जाएगा स्टॉप बैंड, ये हो गया पास बैंड और ये हो गया स्टॉप बैंड। तो ये जो इसका जो बैंडविड्थ होगा ये क्या होगा, ये क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो जाएगा एफ सी के। तो ये लो पास फिल्टर में होता है ना। अगला क्वेश्चन है, a dash filter passes all frequency within a band between a lower and upper critical frequency and reject all other outside this band. देखिए कह रहा है इस बैंड में जो है, सॉरी देखिए एक खास बैंड में जो है पास करने देता है, ये मान लीजिए एफ सी वन हो गया, ये एफ सी टू हो गया, तो कह रहा है filter passes all frequency within a band between lower and upper critical frequency. ये लोअर क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी हो गया, ये अपर क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी हो गया, इसमें क्या कर रहा है, पास होने दे रहा है फ्रीक्वेंसीज को, ठीक है, and reject all frequencies outside this, ठीक है, इसके अलावा जो भी फ्रीक्वेंसी है उसको क्या करता है, रोकता है। तो ये क्या हो जाएगा, बैंड पास फिल्टर हो गया, एक खास बैंड को पास करने दे रहा है, बाकी को रोक दे रहा है, तो बैंड पास फिल्टर हो जाएगा, एट का सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, which of the following are the types of prototype filter. कौन सा जो है प्रोटोटाइप फिल्टर का टाइप है, तो low pass filter, band stop filter, band pass filter, ये सभी क्या है, प्रोटोटाइप फिल्टर का टाइप्स है। क्वेश्चन नंबर टेन है, which of the following filter forms a band pass filter. Band pass filter कैसे बनता है, तो लो पास फिल्टर और हाई पास फिल्टर का कॉम्बिनेशन होता है। क्या हो जाएगा answer, both A and B हो जाएगा। ग्यारह है, in a high pass filter characteristics the region between initial point to the cut off point is. High pass filter में क्या होता है, हाई पास फिल्टर में जीरो से एफ सी जो होता है ये आपका इनिशियल पॉइंट से कट ऑफ फ्रीक्वेंसी बोला है, तो ये आपका हो गया कट ऑफ फ्रीक्वेंसी, ठीक है, और ये हो गया जीरो इनिशियल पॉइंट। तो ये जो होता है स्टॉप बैंड होता है हाई पास फिल्टर में, और ये जो है पास बैंड होता है। तो पूछ रहा है जीरो से कट ऑफ फ्रीक्वेंसी तक, तो क्या होता है, स्टॉप बैंड होता है, स्टॉप बैंड। अगला क्वेश्चन है बारह number, in a high pass filter characteristics the region above cut off frequency. Cut off frequency से जो एभव का रीजन होगा वो क्या होगा, पास बैंड होगा, और कट ऑफ फ्रीक्वेंसी से नीचे का जो पहले का जो रीजन होगा वो स्टॉप बैंड, ये स्टॉप बैंड और ये पास बैंड। तो पास बैंड तो क्या हो जाएगा, the region above cut off frequency क्या हो जाएगा, पास बैंड हो जाएगा, पास बैंड, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, Which of the following are the advantages of high pass filter? High pass filter का क्या एडवांटेज है? Allows frequency above cut off frequency, बिल्कुल सही है। प्रिजर्व हाई फ्रीक्वेंसी, ये भी सही है। इमेज शार्पनिंग, ये भी सही है। ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 है, a band pass filter is also called. Band pass filter को और किस नाम से जानते हैं? पास बैंड फिल्टर भी बोलते हैं और बीपीएफ भी बोलते हैं, बैंड पास फिल्टर शॉर्ट में, तो बोथ ए एंड बी हो जाएगा। 15 नंबर है, alternative names of band stop filter is. Band stop filter को और किस नाम से जानते हैं? बैंड रिजेक्ट फिल्टर के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, the filter which operates between the frequencies below the F L and above the F H are called dash filter. ठीक है, कह रहा filter which operate between the, uh, frequency below F L, इसको एफ एल मान लीजिए, इसको एफ एच मान लीजिए। ठीक है, तो ये कह रहा था the filter which operate between the frequency below, uh, frequency below F L and above F H. ठीक है, मीन्स इसमें ये क्या करता है, ऑपरेट करता है और एबव एच इसमें ऑपरेट करता है। तो ये कौन सा फिल्टर है, मतलब इसमें ये आपका स्टॉप बैंड हो जाएगा और ये दोनों पास बैंड हो गया, तो क्या हो जाएगा, बैंड स्टॉप फिल्टर हो जाएगा या स्टॉप बैंड फिल्टर इसी को बोलते हैं। ठीक है, स्टॉप बैंड फिल्टर हो जाएगा। 17 नंबर है, band stop filter consist of. Band stop filter में क्या होता है, बैंड स्टॉप फिल्टर, ठीक है, एक स्टॉप बैंड होता है और ये भी पास बैंड हो गया, ये पास बैंड, तो एक स्टॉप बैंड और दो पास बैंड होता है, एक स्टॉप बैंड और दो पास बैंड होता है। 18 नंबर है, considering a coaxial transmission line maximum voltage on the line divided by the minimum voltage equal to. Maximum voltage बटे मिनिमम वोल्टेज क्या होता है, V S W R, voltage standing wave ratio equal to क्या होता है, वी मैक्स बटे V mean, V S W R हो जाएगा, वोल्टेज स्टैंडिंग वेव रेशियो। ठीक है, 18 का क्या हो जाएगा, वोल्टेज स्टैंडिंग वेव रेशियो। अगला क्वेश्चन देखिए 19 नंबर है, which of the following, which of the following is use to measure S W R. S W R standing wave ratio किसकी मदद से मेजर किया जाता है, तो रिफ्लेक्टोमीटर की मदद से स्टैंडिंग वेव रेशियो को मेजर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, V S W R stands for. V S W का आर का फुल फॉर्म क्या होता है, voltage standing wave ratio, voltage standing wave ratio. ठीक है, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, डी हो जाएगा, 20 का डी। 19 का क्या हो जाएगा, 19 का बी हो जाएगा रिफ्लेक्टोमीटर, और 18 का हो जाएगा वी एस डब्ल्यू आर।
अगला क्वेश्चन है इक्कीस number, the ratio of the reflected wave to the incident wave of on the transmission line is term as. इसको क्या बोलते हैं? रिफ्लेक्टेड वेव और इंसिडेंट, रिफ्लेक्टेड वोल्टेज और इंसिडेंट वोल्टेज का जो रेशियो होता है उसको क्या बोला जाता है? Reflection coefficient. Reflection coefficient is equal to क्या होता है? रिफ्लेक्टेड वेव, रिफ्लेक्टेड वोल्टेज बटे इंसिडेंट वोल्टेज, रिफ्लेक्टेड वोल्टेज बटे इंसिडेंट वोल्टेज, डी हो जाएगा इक्कीस का। बाईस है, the most desirable value of S W R on a transmission line is. जो मोस्ट डिजायरेबल वैल्यू होता है स्टैंडिंग वेव रेशियो का ट्रांसमिशन लाइन पे वो क्या होता है? तो उसका वैल्यू वन होता है, वन। तेईस नंबर है, the minimum voltage along a transmission line is 260 volt while the maximum is 390 volt, the S W R is. Standing wave ratio पूछ रहा है, means voltage standing wave ratio का बात हो रहा है, तो वी मैक्स बट्टे वी मीन कितना हो जाएगा? 390 बट्टे 260, इसको काटिएगा तो कितना आ जाएगा? One point one point five, D हो जाएगा वन पॉइंट फाइव। चौबीस नंबर है, characteristics impedance are sometimes called. Characteristics impedance को और किस नाम से जाना जाता है? सर, सर्ग इंपिडेंस भी बोला जाता है, सर्ग इंपिडेंस, ठीक है। पच्चीस नंबर है, the R L G and C in a transmission line are called. इसको क्या बोलते हैं? Line primary constant, means primary constant बोलते हैं। आर एल जी और सी, रेसिस्टेंस, इंडक्टेंस, कंडक्टेंस और कैपेसिटेंस, ये प्राइमरी कांस्टेंट होता है ट्रांसमिशन लाइन का। छब्बीस नंबर है, in a transmission line if K is equal to zero, V S W R is equal to, V S W R is equal to क्या होता है? वन प्लस रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट बट्टे वन माइनस रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट, क्या हो जाएगा? One, one mine, one plus zero बट्टे वन माइनस जीरो, क्या हो जाएगा? वन बट्टे वन इक्वल टू वन, तो छब्बीस का क्या आ जाएगा? वन आ जाएगा। सत्ताईस है, with K is equal to one in a transmission line S is, S is equal to वही हो गया standing wave ratio one plus reflection coefficient one minus mod of reflection coefficient, क्या हो जाएगा? वन प्लस वन बट्टे वन माइनस वन, तो टू बट्टे जीरो इक्वल टू क्या हो जाएगा? इन्फिनिटी हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर है, a transmission line has a standing wave ratio three, when terminated in a certain load the value of reflection coefficient is. Reflection coefficient का जो है वैल्यू पूछ रहा है, तो reflection coefficient is equal to क्या होता है? एस माइनस वन बट्टे एस प्लस वन। देखिए स्टैंडिंग वेव रेशियो एस का वैल्यू दिया हुआ है थ्री, तो क्या हो जाएगा? थ्री माइनस वन बट्टे थ्री प्लस वन, टू बट्टे फोर, तो क्या हो जाएगा? One by two equal to zero point five, zero point five हो जाएगा। उनतीस नंबर है an ideal filter should have, ideal ideal filter में क्या होता है? जीरो एटेन्यूएशन होता है पास बैंड में और इनफाइनाइट एटेन्यूएशन होता है स्टॉप बैंड में। स्टॉप बैंड में इनफाइनाइट एटेन्यूएशन होता है और, अ, प-, पास बैंड में जीरो एटेन्यूएशन होता है। ऑप्शन उनतीस का ए हो जाएगा। तीस नंबर देखिए, कह रहा the reflection coefficient of a line is minus one. Reflection coefficient का वैल्यू माइनस वन है, लाइन किस तरह का होगा? ठीक है, तो रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट का वैल्यू माइनस वन किसमें होता है? ओपन सर्किटेड लाइन में, ओपन सर्किटेड लाइन में। इकतीस नंबर है if Z O C open circuited impedance 120 ohm दिया हुआ है, शॉर्ट सर्किट इंपिडेंस जो है 30 ओम दिया है, कैरेक्टरिस्टिक्स इंपिडेंस पूछ रहा है, तो Z naught equal to क्या होता है? Root under Z O C into Z S C कर दीजिए, 120 गुने 30 कितना हो जाएगा? बारह तेरह छत्तीस, छत्तीस सौ, तो क्या आ जाएगा वैल्यू इसका? 60 ओम आ जाएगा, 60 ओम। बत्तीस नंबर है in a transmission line of length less than lambda by less than lambda by four हो जाएगा, लेमडा बाई फोर इस शॉर्ट सर्किटेड it behaves as, ठीक है, लेंथ जो है less than lambda by four होगा और शॉर्ट सर्किट होगा तो किस तरह से काम करेगा? तो प्योरली इंडक्टिव रिएक्टेंस की तरह काम करेगा, प्योर इंडक्टिव रिएक्टेंस, ठीक है। तैंतीस नंबर है a line becomes distortion less if, कब होगा? L G equal to C R, ये कंडीशन होगा तो लाइन क्या हो गया? डिस्टॉर्शन लेस लाइन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है if Z O C open circuit impedance और शॉर्ट सर्किट इंपिडेंस दिया हुआ है, पूछ रहा है कैरेक्टरिस्टिक्स इंपिडेंस, तो characteristics Z naught equal to क्या हो जाएगा? Z O C into Z S C. Characteristics impedance को जेड नॉट से डिनोट करते हैं तो हो जाएगा एक सौ गुने चौंसठ, कितना आ गया? रूट अंडर चौंसठ सौ, इसको कितना लिख सकते हैं? अस्सी, तो अस्सी ओम हो जाएगा। पैंतीस नंबर है a transmission line works as an, transmission line किस तरह से काम, कैसे काम करता है? Works as a low pass filter, L P F, low pass filter की तरह काम करता है, लो पास फिल्टर की तरह काम करता है, तो बी हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये टोटल जो है पैंतीस क्वेश्चन था, फिल्टर और ट्रांसमिशन लाइन से रिलेटेड क्वेश्चन है। Thank you for watching this video, thank you so much.